रोजगार जे एस के में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Patna High Court के न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में, जो कि जारी की गई है translator and translator cum proof reader post के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैं ऑफिशियल साइट का लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप नोटिफिकेशन को भी रीड कर सकते हैं, अपने फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। जैसे ही आप ऑफिशियल साइट पे आते हैं, अगर आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो इंपॉर्टेंट लिंक सेक्शन में आपको डिटेल एडवर्टीजमेंट के सामने क्लिक here का टैब मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है। इसमें हम मेन मेन टॉपिक की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट डेट सेक्शन देखेंगे। हमारा ऑनलाइन जो कि स्टार्ट हो गया है इकतीस मई दो हज़ार चौबीस से, जिसकी लास्ट डेट तीस जून दो हज़ार चौबीस रहने वाली है। नंबर ऑफ वैकेंसी देखिए सिक्सटी आपकी रहने वाली है। ट्रांसलेटर ग्रुप बी पोस्ट रहने वाली है आपकी, translator cum proof reader group B post और लेवल सेवन की पेमेंट रहने वाली है, जो कि चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच। नीचे आएंगे यहाँ पे जो कि आपको category wise number of vacancy देखने को मिल जाएंगी। टोटल वैकेंसी आपकी साठ रहने वाली है। एज लिमिट की बात करेंगे, मिनिमम एज अट्ठारह साल, मैक्सिमम एज आपको कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से आपकी एज जो कि कैलकुलेट की जाएगी। जैसे अगर आप जनरल ई डब्ल्यू एस हैं तो एज आपकी मैक्सिमम सैंतीस साल, वहीं अगर general E W S female candidate है तो मैक्सिमम चालीस ईयर। तो आपको यहाँ पे आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग एज रजिस्ट्रेशन आपको भी देखने को मिल जाएगा। वहीं हम बात करेंगे रिजर्वेशन की, तो यहाँ पे देखिए कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन भी बताया गया है। मोड ऑफ सिलेक्शन देखेंगे हम, पहले आपका रिटन एग्जाम कराया जाएगा, उसके बाद आपकी टाइपिंग कराई जाएगी, computer proficiency test with minimum speed of twenty word per minute in Hindi में आपकी हिंदी टाइपिंग होनी है यहाँ पे, और इसके बाद आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। फीस पेमेंट की बात करेंगे, general, B C, E B C, E W S के लिए ग्यारह सौ, एस सी, एस टी और पी एच कैंडिडेट के लिए पाँच सौ पचास रुपये शुल्क रखे गए हैं। आपका देखिए एग्जाम सेंटर जो रखा गया है, पहले आपका पटना, हाजीपुर, मुजफ्फरनगर, तीन जगह आपको देखिए एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे, जो कि आपको तीन ऑप्शन दिया जाएगा। तीनों में से आपको पहला दूसरा ऑप्शन क्लिक करके आपको अपना एग्जाम सेंटर जो कि सेलेक्ट करना होगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करेंगे, आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहनी चाहिए। देखिए graduation with English as a one of the subject, तो ग्रेजुएशन में आपका एक सब्जेक्ट इंग्लिश होना चाहिए। साथ में ही आपको देखिए नॉलेज होनी चाहिए इस हिंदी की, और आपके पास मिनिमम जो कि सिक्स मंथ का जो कि कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर एक साल का भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर देखिए आपको प्रेफरेंस मिलेगा अगर आपने लॉ डिग्री ली है, आपको प्रेफरेंस मिल जाएगा अगर आपके पास नॉलेज है उर्दू, मराठी और सैथली की। अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं। अब यहाँ से हम फॉर्म अप्लाई का प्रोसेस देखेंगे।
जैसे ही आप ऑफिशियल साइट पे आते हैं, सबसे पहले देखिए रजिस्ट्रेशन करना होगा आपको। यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का टैब मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए फाइव स्टेप में जो कि फॉर्म को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे देखिए कैंडिडेट नेम, तो यहाँ पे क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग अपना नेम यहाँ पे जो कि फिल कर देंगे। और यहाँ पे देखिए कंफर्म नेम, तो अपना नेम जो ऊपर आप फिल करेंगे क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग सेम नेम आप यहाँ पे जो कि फिल कर देंगे। अगर आपने कभी अपना नेम चेंज किया है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, अगर नहीं किया तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। उसके बाद देखिए फादर नेम लिखेंगे। फादर में जो कि श्री, डॉक्टर, प्रोफेसर कुछ भी लगाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे फादर नेम फिल करेंगे, यहाँ पे मदर नेम फिल करेंगे, जेंडर बताएंगे मेल या फीमेल, जो कि आपकी सिर्फ बेसिक डिटेल है जो कि आप फिल कर लेंगे, इसलिए मैं ऊपर फिल नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता दे रहा हूँ। Are you domicile of Bihar, अगर आप बिहार के निवासी हैं तो आप यहाँ पे यस कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी चूज करनी होगी, तो किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल, ई डब्ल्यू एस और B C, E B C, S C, S T, तो दो भी आपकी कैटेगरी है, इस तरीके से आप जो कि सेलेक्ट कर सकते हैं। और अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे डोमिसाइल ऑफ बिहार वाले ऑप्शन में जो कि आप नो करेंगे तो आपकी यहाँ पे कैटेगरी देखिए जनरल जो कि ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगी। तो अदर कैंडिडेट जो कि अदर स्टेट से फॉर्म फिल करते हैं तो उन्हें किसी भी प्रकार का कोई भी रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलता है, तो अपने अकॉर्डिंग देख लेंगे, अदर स्टेट के भी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप दिव्यांग हैं फोर्टी परसेंट से अबव ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप, तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं। दिव्यांगता का जो कि प्रतिशत आप बता सकते हैं, अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे जो कि नो वाला ऑप्शन जो पे जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। क्या आप पटना के उच्च न्यायालय या अधीनस्थ न्यायालय में जो सेवारत हैं, अगर हैं तो यस कीजिए, अन्यथा आप यहाँ पे नो कर देंगे। यहाँ पे देखिए डेट ऑफ बर्थ जो कि आपको सेलेक्ट करना है, पहले आप ईयर सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद मंथ की एंट्री करेंगे, डेट की एंट्री कर देंगे। उसके बाद अपना active and valid mobile number fill करेंगे, मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे, ईमेल आईडी आप यहाँ फिल करेंगे, ईमेल आईडी को कंफर्म करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे चेक मार्क ऑप्शन है, आप इस पर सेलेक्ट करेंगे, सबमिट वाला टैब मिल जाएगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे। हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भी प्राप्त हो जाएगा। इसे आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। नीचे आप आएंगे, यहाँ पे आपके सारी बेसिक डिटेल देखने को मिल जाएगी। सिक्योरिटी रीजन से मैंने चीज़ों को हाइड कर रखा है। यहाँ पे देखिए फी पे कितना आपको फीस लगना है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसका प्रिंट लेना चाहते हैं तो प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन का प्रिंट आप भी सेव करके रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट का टैब मिलेगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए आपको पर्सनल डिटेल फिल करनी है। एड्रेस लाइन फर्स्ट में आप अपना जो कि विलेज फिल कर सकते हैं। एड्रेस लाइन सेकंड में अपने पोस्ट की एंट्री जो कि आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद देखिए स्टेट, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं अपने स्टेट का नेम जो कि सिलेक्ट यहाँ से कर लेंगे। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नेम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, उसे जो कि सिलेक्ट करेंगे।
कंट्री में इंडिया सेलेक्ट रहेगा, अपने पिन कोड की एंट्री कर देंगे। अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आप यहाँ पे देखिए चेक मार्क कर देंगे, अन्यथा आप अलग अलग भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए कैंडिडेट पर्सनल डिटेल में आप यहाँ पे आएंगे, तो यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड फॉर, तो किस पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं, ट्रांसलेटर के लिए या ट्रांसलेटर कम प्रूफ रीडर के लिए। इसमें दो तरीके के पोस्ट हैं। आपकी अगर क्वालिफिकेशन दोनों पोस्ट के लिए है तो आप बोथ वाला ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप एक पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हो तो इस तरीके से एक पोस्ट के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए एग्जामिनेशन सेंटर, तो आपको यहाँ पे तीन एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे, तीनों को प्रेफरेंस देना जो कि जरूरी है। उसके अलावा देखिए हमने तीनों को जो कि सेलेक्ट कर लिया है। मैरिटल स्टेटस बताएंगे, आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं, आप उसे जो कि सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फोटो आइडेंटिटी प्रूफ में आप क्या देना चाहते हैं, driving licence, PAN card, passport, उसके बाद आधार कार्ड, वोटर I D. तो आप इसमें से कोई सा भी एक ऑप्शन जो कि सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपके पास आईडी प्रूफ है। जैसे हमारे पास आधार कार्ड है तो हम उसे सेलेक्ट करेंगे, आधार कार्ड नंबर जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए visible mark of identification of candidate, तो आपके शरीर पे जले का निशान हो या कट का निशान हो या मोल का निशान हो तो आप जो कि इसकी एंट्री यहाँ पे कर सकते हैं। अगर नहीं तो सिंपली आप यहाँ पे नो मार्क की भी एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एडिशनल डिटेल फिल करना है जो कि क्रिमिनल केस से रिलेटेड है। अगर आपके ऊपर कभी कंप्लेन कोई केस रजिस्टर्ड हुआ है तो उसे आप यस या नो में बता सकते हैं, या आपके ऊपर कभी एफ I R हुआ तो उसे आप यस या नो में बता सकते हैं। तो आप जो कि अपने अकॉर्डिंग से पढ़ के कर लेंगे। अगर आपके पास एन सी सी का बी सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, इसकी डिटेल प्रोवाइड कीजिए, नहीं तो सिंपली आप यहाँ पे नो करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए एजुकेशन डिटेल आपको जो कि फिल करनी है। सबसे पहले मैट्रिकुलेशन डिटेल आप फिल करेंगे, नेम ऑफ the school, तो यहाँ पे जो कि अपने स्कूल का नेम आप जो कि फिल कर देंगे। उसके बाद अपने बोर्ड का नेम जो कि आप यहाँ से फिल कर देंगे। कब आपने क्लास जो कि टेंथ पास किया था उसका ईयर जो कि आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए स्कीम ऑफ मार्किंग, तो आपको बताना आपका परसेंटेज या C P as a C G P है तो आप सी जी पी ए सेलेक्ट कीजिए, अपना ग्रेड जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। मैं एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ। इस तरीके से जब आप फिल करेंगे और यहाँ पे इक्विवेलेंट परसेंटेज आपका कितना बन रहा है आप जो कि उसकी एंट्री कर देंगे। वहीं अगर किसी कैंडिडेट का परसेंटेज है तो परसेंटेज सेलेक्ट कीजिए, कितने नंबर आपको प्राप्त हुए तो उसे फिल कीजिए, और टोटल मार्क्स आपके कितने थे तो आपका परसेंटेज यहाँ पे ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। डिवीजन आप बताएंगे first division, second division, third division, इस तरीके से आप जो कि अपना डिटेल सेलेक्ट करेंगे। इसी तरीके से इंटरमीडिएट डिटेल आपको फिल करनी है तो यहाँ पे आपको स्ट्रीम बताना है, आर्ट है, कॉमर्स है, साइंस है, अदर है, तो जो भी आपका सब्जेक्ट है इस तरीके से स्ट्रीम अपना सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे अपने स्कूल का नेम जो कि आप फिल कर देंगे। उसके बाद अपने बोर्ड का नेम फिल करेंगे। यहाँ पे आप पासिंग ऑफ ईयर बताएंगे, कब आपने क्लास टेंथ सॉरी ट्वेल्थ जो पास किया था उसे जो कि सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद देखिए मार्किंग आप बताएंगे आपका परसेंटेज था सी जी पी ए, आप उसे जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे उसकी एंट्री आप जो कि यहाँ से करेंगे, टोटल मार्क्स आपके कितने थे उसे फिल करेंगे तो आपका यहाँ पे परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगा। डिवीजन बताएंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो अपना डिवीजन सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपको ग्रेजुएशन डिटेल जो कि फिल करनी है।
Name of the degree course, तो आपको यहाँ पे डिग्री कोर्स लिखना है। अगर आपका बी ए है तो आप इस तरीके से बी ए लिख देंगे। अगर किसी कैंडिडेट का बी एस सी है तो इस तरीके से आप बी एस सी लिख देंगे। तो जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है मैनुअली आप इस तरीके से यहाँ फिल कर लेंगे। यहाँ पे जो कि अपने इंस्टीट्यूट का नेम फिल करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि whether possess graduation with English as a one of the subject from recognise university, तो इस केस में आप यहाँ पे यस करेंगे। यहाँ पे do you have knowledge of Hindi, तो आप यहाँ पे यस कर देंगे। यहाँ पे देखिए नेम ऑफ यूनिवर्सिटी, तो अपने यूनिवर्सिटी का नेम आप इस तरीके से फिल करेंगे। पासिंग ऑफ ईयर, कब आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो उसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे बताएंगे परसेंटेज है सी जी पी ए, उसे फिल करेंगे। मैं सिर्फ फॉर्म को डेमो पर्पज से फिल कर रहा हूँ, आप अपना रियल और एक्चुअल डाटा फिल करें। यहाँ पे जो कि आपको ऑब्टेन मार्क्स, कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे, मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, आप उसे फिल करेंगे। परसेंटेज आपका कैलकुलेट हो जाएगा। डिवीजन जो कि आप यहाँ से सेलेक्ट अपना कर लेंगे। अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन है, एनी अदर क्वालिफिकेशन में आप देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन डिटेल भी आप यहाँ पे फिर सक, फिल कर सकते हैं, या आपके पास कोई और क्वालिफिकेशन हो तो उसकी डिटेल यहाँ पे फिल कर सकते हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी डिटेल में आपको जो कि फिल करना है, diploma certificate of at least six month का आपके पास कोर्स होना चाहिए, या कोई और क्वालिफिकेशन हो जो वन ईयर का कंप्यूटर सर्टिफिकेट से रिलेटेड क्वालिफिकेशन हो, जैसे ए डी सी हो गया, डी सी हो गया, any higher qualification in computer application from registered organisation से जो कि आपका इंस्टीट्यूट से रहना चाहिए, तो आप यहाँ पे जो कि यस कर देंगे। उसके बाद सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। सबसे पहले फोटोग्राफ की बात करेंगे, जो कि आपका रिसेंट का फोटो होना चाहिए, पचास से सौ के बी के बीच में। फाइल का टाइप यहाँ बताया गया है जे पी जी या पी एन जी फाइल में होना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करके अपना फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। सेम इसी तरह सिग्नेचर की बात करेंगे, जो कि दस से बीस के बी के बीच में आपका होना चाहिए, जे पी जी पी एन जी file होना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करके आप यहाँ से अपना सिग्नेचर अपलोड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए क्लास टेंथ की सर्टिफिकेट बोला गया है, जो कि पचास के बी से सौ के बी के बीच में होना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करके अपना जो कि जे पी जी फाइल में, पी एन जी फाइल में जो कि आप अपना यहाँ से डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेंगे। मैट्रिकुलेशन का अगर आपके पास मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है, दोनों आपको देखिए अलग अलग अपलोड करना है, तो आप जो कि चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड कर लेंगे। उसके बाद देखिए ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, तो यहाँ पे जो कि चूज फाइल पे क्लिक करके पचास से सौ के बी के बीच में होना चाहिए, अपलोड कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए मार्कशीट अपलोड करना है, तो फाइनल ईयर की मार्कशीट ही अपलोड कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो कि डायमेंशन जो बताया गया है पचास से सौ के बीच तक। चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके पास जो भी कंप्यूटर सर्टिफिकेट है सिक्स मंथ का, उसे जो कि चूज करके आप यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। उसके बाद I D proof में जो आपने लगाया है, चाहे ड्राइविंग लाइसेंस हो, पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, वोटर I D card हो, उसे जो कि फ्रंट और बैक दोनों स्कैन करके आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। वहीं अगर अगर आप बिहार के निवासी हैं तो अपना निवास प्रमाण पत्र जो कि चूज फाइल करके आप अपलोड करेंगे। यहाँ पे जो आपने कैटेगरी चूज की है, चाहे आपका S C, S T, E B C, B C, E W S हो, तो आप उसका जो कि जाति प्रमाण पत्र आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे। अगर आपने कोई अदर क्वालिफिकेशन या कोई अलग डिटेल फिल की है तो आप यहाँ पे अदर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट का टैब मिलेगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे।
नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे कि फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो। अगर आपको कोई त्रुटि लगती है तो आप यहाँ पे बैक का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करके चीज़ों को करेक्ट कर सकते हैं। अगर आप प्रिंट प्रीव्यू लेना चाहते हैं तो आप प्रिंट प्रीव्यू वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपना प्रिंट आप जो कि सेव करके रख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन का ऑप्शन है, आप जो कि इसे चेक मार्क करेंगे। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक तो मेक पेमेंट का, तो पहले इस वाले टैब पे क्लिक करेंगे। न्यू टैब में देखिए आपका एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो कि हम चेक मार्क करेंगे, प्रोसीड वाले टैब पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कई सारे ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जैसे नेट बैंकिंग से आप पेमेंट कर सकते हैं, debit card, credit card, U P I के माध्यम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे हम ए टी एम के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो कार्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, डेबिट कार्ड है हमारा तो हम इस वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे जो कि आपके ए टी एम कार्ड का number, expiry date, C V V number, card holder name, proceed वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आपको ओ टी पी प्राप्त हो जाएगा। ओ टी पी को फिल करके आप जो कि पेमेंट को जो कि वेरीफाई कर देंगे। उसके बाद आपको फाइनल प्रिंट प्राप्त हो जाएगा, जिसे आप सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you for watching this video. Thank you दोस्तों।